वह तुम्हें क्यों मारने लगा को इंग्लिश में कैसे कहेंगे? तो चलिए हम इसकी इंग्लिश जानते हैं और साथ ही हम इसे इंग्लिश में ट्रांसलेट करना भी सीखेंगे। वह तुम्हें क्यों मारने लगा, पहले हम इसकी इंग्लिश जानते हैं। तो इसकी इंग्लिश होगी Why did he begin to beat you. देखिए मारना को इंग्लिश में बीट कहते हैं। तो चलिए हम इसे सीखते हैं कि ये किस नियम पर ट्रांसलेट हुआ है। तो देखिए यदि सिंपल सेंटेंस होता है यदि कि वह तुम्हें मारने लगा, केवल इतना होता कि वह तुम्हें मारने लगा, तो इसकी इंग्लिश बहुत ही आसानी से आप बिगिन टू का प्रयोग करके बता देते हैं, He began to beat you. लेकिन यहाँ पे है कि वह तुम्हें क्यों मारने लगा। तो देखिए जब भी ऐसा कोई सेंटेंस हो जिसमें लगा हो तो वो पास्ट इंडेफिनिट टेंस का ही सेंटेंस होता है। तो इस पास्ट इंडेफिनिट के इंट्रोगेटिव सेंटेंस को इंग्लिश में ट्रांसलेट करने का नियम है पहले डब्ल्यू एच फैमिली से यानी वाई, उसके बाद डिड, उसके बाद सब्जेक्ट, इस वाक्य में सब्जेक्ट है वह यानी ही, उसके बाद बिगिन लिखना है। देखिए लगा यानी शुरू हो गया, तो शुरू होना को इंग्लिश में बिगिन कहते हैं। उसके बाद वर्ब, उसके बाद अदर ऑब्जेक्ट।